नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका कुलेज प्रोजेक्ट में तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको आर्डिनो से जुड़ी कुछ बेसिक जानकारी देने जा रहा हूँ दोस्तों आपने मेरे काफी वीडियो में देखा होगा कि मैंने Arduino का जिक्र किया है तो दोस्तों इसलिए Arduino पर मैं एक पूरी सिरीज बनाने जा रहा हूँ इसमें आप Arduino के Simple Project से लेकर IOT तक के Advanced Project बनाना सीखोगे तो दोस्तों जुड़े रहिए मेरे इस वीडियो से और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस नहीं किया है तो उसे भी प्रेस कर दीजिए तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों Arduino एक Open Source Computer Hardware और Software कंपनी है जो कि Digital Devices और Engineering के Project बनाने में काम आता है तो दोस्तों Arduino एक Micro Controller Board है जिससे कुछ टास्क करवा सकते हैं जैसे कि घर की Lights और Fan को Remote या फिर Mobile से कंट्रोल करना या फिर Line Follow रोबोट बनाना या फिर Sensor से किसी परकार का Data Read करके LCD पर सो करना तो दोस्तों Arduino एक Micro Controller Board है जिसमें कुछ Input Output Pins होती है इनी Pins की Help से कुछ Sensor कनेक्ट कर सकते हैं या फिर Motors, LED और LCD भी कनेक्ट कर सकते हैं तो दोस्तों Arduino में एक Micro Controller Chip होती है जो कि अपने आप में एक Computer की तरह वर्क करती है इसमें कुछ Megahertz का Processor होता है और कुछ Kilobyte की RAM, कुछ Byte की E-P-ROM और कुछ Kilobyte की Internal Memory होती है जो कि Arduino Board पर Depend करती है कुछ Arduino Board होते हैं जिनकी Input Output Pins बहुत ज़्यादा होती है तो कुछ होते हैं जिनकी Cloak Speed बहुत ज़्यादा होती है कुछ size में छोटे होते हैं तो कुछ size में बड़े होते हैं तो दोस्तों ये boards हम अपनी requirements के हिसाब से choose करते हैं और इस video में मैं आपको general boards के बारे में जानकारी देने जा रहा हूँ तो सबसे पहले देखते हैं कि Arduino Uno ये सबसे basic Arduino board है और अगर आप beginner हो तो मैं आपको यही Arduino board use करने के लिए कहूंगा क्योंकि इसे use में लेने के लिए आपको किसी भी परकार का driver install नहीं करना पड़ेगा और ये काफी easily connect कर सकते हैं तो दोस्तों Arduino Uno में 14 digital input output pins है जिन में से 6 PWM pins है और 6 analog input pins है इसके अलावा 16 MHz की clock speed है और 32 KB की internal memory है और 2 KB की RAM है और 1 KB की EP ROM है तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था कि ये board beginners के लिए सही है क्योंकि इस board के लिए काफी तरह की shield आते हैं जिनने हम directly connect करकर use में ले सकते हैं तो दोस्तों इसके बाद में आता है Arduino Nano ये Arduino Uno की तुलना में काफी चोटा है और इसमें लगबग वही feature है जो कि Arduino Uno में है Arduino Nano की खास बात ये है कि ये size में चोटा है और breadboard friendly है और सबसे बड़ी बात है कि Arduino Uno से चोटा होने के बावजूद इसमें Arduino Uno से कुछ pins ज़ादा है तो दोस्तों अब देखते हैं कि Arduino Mega ये size में सबसे बड़ा Arduino board है और सबसे ज़्यादा input output pins भी इसी में होती है इसकी clock speed तो 16 MHz है लेकिन इसमें 54 digital input output pins है जिनमें से 14 PWM pin है साथ ही इसमें 16 analog input pin है इसमें 250 kb की internal memory है जो कि Arduino Uno से 8 गुना है लिया जाता है तो दोस्तों अब देखते हैं कि Arduino Pro Mini ये दिखने में लगबग Arduino Nano जैसा है और इसकी specification भी Arduino Nano के similar ही है लेकिन अभी तक हमने जो Arduino board देखे थे उनमें उनका खुद का programmer होता था मतलब कि हम उनको directly PC से connect करके coding कर सकते थे लेकिन Arduino Pro Mini में हमें अलग से programmer की जरूत पड़ेगी तो दोस्तों अब देखते हैं Arduino Leonardo Arduino Leonardo दिखने में Arduino Uno जैसा ही है लेकिन इसमें काफी ज़्यादा features है जैसे कि इसमें कुछ extra analog input output pins और PWM pins है Arduino Leonardo की सबसे खास बात है कि HID support करता है जिसका मतलब है कि इस Arduino board से हम PC का keyboard और mouse बना सकते हैं तो दोस्तों अब देखते हैं कि दुनिया के सबसे चोटे Arduino board में से एक Arduino board है DG Spark 80tiny 85 ये size में बहुत ही चोटा है और इसमें total 6 input output pins है directly USB port से connect कर सकते हैं और दूसरा जिसे हम USB cable से connect कर सकते हैं तो दोस्तों इसके अलावा भी सेंखडो तरे के Arduino boards आपको market में मिल जाएगे आप board चाहे कोई सा भी लो लेकिन programming एक जैसी होगी तो दोस्तों आज की इस video में मैंने आपको Arduino की basic जानकारी दी है और अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Arduino IDE software कैसे install करते हैं और इससे programming कैसे की जाती है तो दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजे तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताईए और मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजे और दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नहीं आए हो तो मेरा चैनल देखिए आपको कुछ अच्छा कंटेंट जरूर मिलेगा